तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि खेसारी लाल यादव भोजपुरी के एक ऐसे सुपरस्टार है जो कि हमेशा किसी न किसी वजह से चर्चा में बने रहते हैं और साथ ही उनकी पत्नी चंदा का भी नाम हमेशा आता रहता है और अब फिर से खेसारी चर्चा में आ गए हैं, जिसकी वजह ये है कि खुद खेसारी ने खुलासा कर दिया है कि उन्होंने अपनी पत्नी चंदा को दो बार धोखा दिया है, जिसको जानकर आप भी चौंक जाएंगे। जी हाँ, तो खेसारी कैसे अपनी पत्नी चंदा को धोखा दिया अगर आप सब भी जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बने रहिएगा। और हम वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और हमारा वीडियो देखने के बाद शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और आप सभी को हम बता देते हैं कि खेसारी ने कैसे अपनी पत्नी चंदा को धोखा दिया है। तो जैसा कि आप सब भी जानते हैं कि खेसारी जब से भोजपुरी इंडस्ट्री में आए हैं तब से उनको लेकर कितनी अफवाहें बनाई जाती है और ना जाने कितनी हीरोइनों के साथ उनका नाम भी जुड़ चुका है, जिसमें सबसे ज़्यादा चर्चा में रहा काजल और अक्षरा के साथ उनकी जोड़ी। और यहाँ तक कि जिनको नहीं पता था कि खेसारी शादीशुदा हैं वो लोग तो काजल और अक्षरा को खेसारी की पत्नी ही मान बैठे थे। लेकिन खेसारी की शादी तो भोजपुरी इंडस्ट्री में आने से पहले ही हो चुकी थी। तो वहीं अब इस पर खुद खेसारी खुलासा कर दिए कि उनका काजल और अक्षरा के साथ रिश्ता था और जब उनका रिश्ता इन दोनों के साथ टूटा तब उनको बहुत ही दुख हुआ था, वो कितने दिन तक रोए भी थे। और यहाँ तक कि खेसारी ये भी बोले कि चंदा को जब इस बात का पता चला तब वो काफ़ी दिन तक नाराज़ थी, क्योंकि पत्नी का हक होता है नाराज़ होना। जी हाँ, खेसारी ने सरेआम बोल दिया है कि वो दो बार अपनी पत्नी को धोखा दे चुके हैं और चंदा काफ़ी गुस्सा भी हुई थी। तो तो अब इस पर आप सभी का क्या कहना है, क्या खेसारी सही किए हैं अपनी पत्नी चंदा को धोखा देकर? अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।